Hello candidate, welcome to PVR study. बच्चों, आपको पता है कि कक्षा नौ की मैथमेटिक्स आप पढ़ रहे हैं पीवीआर स्टडी इलाहाबाद चैनल पर बिल्कुल फ्री। प्रेजेंट समय में जो क्लास का समय है वो शाम को छः बजे पीवीआर स्टडी इलाहाबाद चैनल पर और सुबह आठ बजे पीवीआर स्टडी 3.0 चैनल पर ये टाइम चल रहा है। ठीक है बेटा, तो कोई दिक्कत होगी तो बता देना। चलिए शुरू करते हैं। प्रश्नावली 13.1 क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्वेश्चन ध्यान से देखिए। कह रहा किसी आयताकार हाल के फर्श का परिमाप 250 मीटर है। कोई रेक्टेंगुलर यानी जैसे ये मैंने बनाया ऐसे आयताकार हाल है, हाल मतलब एक कमरा बड़ा सा, जिसके फर्श का परिमाप यानी पेरीमीटर 250 मीटर है। यदि 10 मीटर सॉरी 10 रुपए प्रति मीटर की दर से, देखो दर दिया है, दर मतलब ये रुपया है, ठीक है, 10 रुपया प्रति मीटर की दर से चारों दीवारों पर पेंट कराने की लागत पंद्रह हजार रुपए हो, यानी चारों दीवारों पर क्या हो रहा है, पेंट हो रहा है, ठीक है, इसकी लागत पंद्रह हजार रुपए है। तो कह रहा है इस हाल की ऊंचाई कितनी है। चारों दीवारों पर पेंट लगवाया जा रहा है तो पंद्रह हजार रुपए लग रही और दस रुपए प्रति मीटर के हिसाब से खर्चा लग रहा है। तो बताइए हाल की ऊंचाई कितना है। बहुत ही सिंपल है। देखो पहले तो जो दिया आप लिख लेंगे, लिखिए दिया है perimeter of the hall equal to fifty, यानी हाल का परिमाप बराबर 250 मीटर। ये आप नोट कर लीजिए फट से, हाल का परिमाप बराबर 250 मीटर। इंग्लिश मीडियम वाले लिखेंगे perimeter of the hall equal to 50 metre. Okay, यहाँ पे लिख लो बेटा, दिया है, दिया है लिख लो, इंग्लिश वाले लिख लेंगे गिवन। ओके, अब देखो ये आयताकार है तो आयत का जो परिमाप होता है बाबू उसका फार्मूला आपको याद है, क्या होता है जानते हो? Two into L plus B, ये परिमाप होता है ना, पढ़े हो ना, बराबर कितना है 250 मीटर। अब इसे ऐसे लिख लो समझने के लिए, बाद में इसका काम लगेगा। क्या निकालना हमें, इसकी ऊंचाई निकालना है कि हाल की जो दीवारें हैं वो कितनी ऊंचाई की हैं। इसमें टोटल खर्चा दिया गया आपका, टोटल पंद्रह हजार रुपये लग जा रहा है, ठीक है, लिखिए। अब पहले हम एरिया निकालेंगे, आखिर उसका एरिया कितना है, लिखो फटाफट सभी। एरिया इक्वल, एरिया इक्वल या फिर क्षेत्रफल हिंदी में। देखो भैया ये चीज समझो, जहां कहीं अगर इस तरह का माहौल है जहां खर्चा लग रहा है, दर है, रेट है ना, वहां क्षेत्रफल निकालते हैं तो लागत अपान दर, ये सूत्र लगता है, ठीक है। इंग्लिश में लिखेंगे बाबू cost upon rate, cost upon rate यानी area equal cost upon rate. तो देखो कॉस्ट जो लग रही है वो फिफ्टीन थाउजेंड लग रही है, रेट जो है दस रुपए प्रति मीटर के हिसाब से लग रहा है। फाइनल में एरिया आ गया बाबू आपका पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर, कितना आ गया पंद्रह सौ मीटर स्क्वायर। ओके, अब देखो C S A of the hall निकालोगे, सी एस ए मतलब जानते हो?
पढ़ाया हूँ ना? हाँ? कर्व सरफेस एरिया ना? पृष्ठीय क्षेत्रफल ना? तो क्या निकालोगे लिखो? भाई पृष्ठीय क्षेत्रफल चूँकि अगर कमरा है तो उसमें थ्री डी आकृति बनेगी ना? हाँ? तो आप लिखोगे C S A C S A of the hall equal क्या हो जाएगा जानते हो? टू एच और एल प्लस बी मतलब जो परिमाप होता है आयत का उसी में एच से गुणा कर देते हैं बस। ये क्या हो जाता है? सी एस ए हिंदी में लिखेंगे पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर। हाँ आयताकार हाल का पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर। हिंदी में लिखेंगे, ठीक है? पृष्ठीय ऐसे रहेगा हिंदी में। पृष्ठीय, ये ठा रहेगा, ठा फा ठठेरा। ठीक है बेटा? तो पृष्ठीय क्षेत्रफल बराबर ये फार्मूला लगाओगे। इसको हम ऐसे कर सकते हैं। ध्यान दो। एच को हमने पीछे से गुणा कर दिया, इधर से हटा दिया। कोई दिक्कत नहीं ना किसी को? नहीं। रुको फिर, देखो यहाँ समझो। अब क्या करना है? Two into L plus B, इसकी जगह पे देखो बाबू, यहाँ से तुम 250 रख सकते हो। मतलब 250 इंटू एच। ऊंचाई तो पता है नहीं कि पता है क्या? ऊंचाई क्या है? नहीं पता है ना? लेकिन एक चीज़ देखो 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 देखो। ये क्या है? पृष्ठीय क्षेत्रफल ना? सी एस ए ना? और ऊपर देखो एरिया निकाला गया है। किसका? इसी रेक्टेंगुलर जो दीवारें हैं उसी का तो निकाला गया ना? हम्म? तो C S A of the hall जो है, इसको आप रख रहे हो, इसमें जो इसका मान आया है उसको रख दो फटाफट। कितना आया था? इसको लिख लियो ना, बीच में मैं एक का छोटा लिखा हूँ तो पंद्रह सौ आया था ना बाबू तो यहाँ पे आप पंद्रह सौ लिख लो। ये पंद्रह सौ आप रख दोगे इसकी जगह पे, क्षेत्रफल की जगह पे, ठीक है? तो यहाँ से आपका ये पंद्रह सौ, दो सौ पचास इधर आएगा तो भाग में हो जाएगा इक्वल एच। यहाँ से ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल हो जाएगा, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ। आपको क्या मिल रहा है यहाँ पे? एच इक्वल छः ना? यानी फाइनल में यहाँ लिख सकते हो भैया, एच बराबर छः मीटर। यानी हाल की जो ऊंचाई है वो छः मीटर है। समझ में आया ना? किसी को कोई डाउट? नहीं। इस तरह से आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हुआ। फोर नंबर क्वेश्चन की तरफ़ आगे बढ़ते हैं। देखिए बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं। कमेंट के पीछे परेशान ना रहो राजा, ठीक है? जो बच्चे रोज जुड़ते हैं उनका नाम हम बोलते हैं, जैसे कि चंदन कुमार जी हमारे साथ जुड़े हैं, कल्पना पाठक जी जुड़ी हुई हैं और सुधांशु जुड़े हुए हैं, रोहित अग्रहरी जुड़े हुए हैं, प्रिया सिंह, श्वेता कुमारी और भी तमाम बच्चे जुड़े हैं जो डेली जुड़ते हैं, हर एक सवाल का जवाब देते हैं, उनका नाम हम ज़रूर लेते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फोर नंबर।